हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, यूपी बोर्ड के द्वारा जो इंग्लिश का पेपर वायरल किया गया है, इसका आप सभी को हल बता देते हैं और इस पेपर का हल देख के आप चार March का पेपर देने जाइएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए, आपको जब प्रश्न पत्र इस प्रकार से मिलेगा तो आपको यहाँ पे इंग्लिश लिखा रहता है, ठीक है, और यहाँ पे टाइम लिखा रहेगा, तीन आवर पंद्रह मिनट का समय रहेगा और पूर्णांक रहता है टोटल सत्तर नंबर का। देखिए इस पेपर का आप संपूर्ण हल जरूर देख के जाइएगा, ठीक है। यहाँ पे इसके कुछ जनरल इंस्ट्रक्शन होते हैं। आपके जनरल इंस्ट्रक्शन, पहला इंस्ट्रक्शन आपको जो होता है, आप सभी को प्रत्येक पेपर में आपको बता चुके हैं। जनरल इंस्ट्रक्शन आपको इम्पोर्टेंट पॉइंट बता देते हैं कि पंद्रह मिनट जो रहता है इस प्रश्न पत्र को पढ़ने के लिए समय दिया जाता है और ये टू पार्ट्स में आपके पेपर बटा होगा, पार्ट ए और पार्ट बी में। पार्ट ए जो है बीस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होता है जो एक एक नंबर का रहता है। फिर इसके बाद जो आपको जो पार्ट ए है इसका जो आंसर देना रहेगा, आपको ओ एम आर सीट मिलता है, उस ओ एम आर सीट पे इसका आंसर देंगे। पार्ट बी जो होता है डिस्क्रिप्टिव टाइप क्वेश्चन होते हैं, टोटल पचास नंबर का ये होता है। ये आपका कुछ जनरल इंस्ट्रक्शन होते हैं, सेम टू सेम यही इंस्ट्रक्शन आपको कल के पेपर में देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। देखिए यहाँ से पार्ट ए स्टार्ट होता है। पार्ट ए के सभी प्रश्नों को आपको बता देते हैं एक बार। क्वेश्चन नंबर वन से तीन तक आपको ये पैसेज मिलेगा जिसे केयरफुली आपको पढ़ना रहता है। ये आपके सामने क्या है, एक पैसेज है। इस पैसेज को पढ़ेंगे, इस पे संबंधित आपसे तीन प्रश्न पूछा जाएगा। इस पैसेज को आप ध्यान से पढ़ लीजिएगा। यहाँ पे देखिए आपका क्वेश्चन नंबर वन है, जिसको, जिसका आंसर आपको पैसेज से निकाल के आसान भाषा में सिखाने वाले हैं। We are unable to hear a sound if, ठीक है, यानी कि इसका मतलब होता है कि हम एक साउंड को सुनने योग्य नहीं होता है। तो आप ये पैसेज पढ़ें या ना पढ़ें, आप आसानी से इसका आंसर दे सकते हैं। यदि आपको आ-, इसको, इसका आंसर जो है पैसेज से निकालना चाहते हैं तो आप पैसेज पढ़ते चले जाइएगा। जब पैसेज पढ़ेंगे तो इसमें आपको दो शब्द मिलेगा बार बार, एक मिलेगा स्लो, ठीक है, यहाँ पे आपको मिलेगा एक लो, ठीक है। देखिए यहाँ पे साउंड देखिए, rapid so with sound low, देखिए यहाँ पे लो मिलेगा और इसके बाद एक हाई मिलेगा। तो लो और हाई क्या हो जाएगा, आपका आंसर हो जाएगा। इस प्रकार जब पैसेज पढ़ेंगे तो पैसेज में ही आपको आंसर मिल जाएगा। It is low, it is high, यानी इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। We are unable to hear a sound, यानी हम एक साउंड को सुनने योग्य नहीं होता। कौन सा, बहुत ज़्यादा धीमा बोलेंगे तो नहीं सुनाई देगा और बहुत ज़्यादा तेज आप बोलते हैं तो वह आवाज़ आपके सुनने योग्य नहीं होता है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, ए और बी हो जाएगा, ठीक है। इसी पैसेज से आपका आंसर मिल जाएगा, आप पैसेज चाहे तो बैठ के पढ़ सकते हैं।
अगला क्वेश्चन है कि the two extremes are alike mean, इसका अर्थ क्या है? मतलब जो एक्सट्रीम्स एलाइक का अर्थ क्या होता है? Extreme positive is better than extreme negative, excess of anything is not good, we get almost the same result in both situation, all of the above. ठीक है, चलिए पैसेज से आपको इसका आंसर बताते हैं। देखिए इस तरह जब पैसेज आप पढ़ेंगे तो, अ, this is a great lesson for all of us to learn that in all matters the two extreme are like, extreme positive and extreme negative are always similar. क्या होता है? जो पॉजिटिव है और निगेटिव है ऑलवेज क्या होता है? सिमिलर, मतलब एक समान होता है। ठीक है, चलिए अब ऑप्शन को देख, देखिए सी वाला ऑप्शन को ध्यान दीजिए, we get almost same result in both situation, यानी दोनों सिचुएशन में आपका क्या होता है? सेम रिजल्ट मिलता है। ठीक है, यानी पॉजिटिव हो या निगेटिव हो दोनों सिचुएशन में क्या है? सेम है। ठीक है, आपको सेम वहाँ पे मिला था सिमिलर, इसलिए इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए कि which word in the passage is opposite. Opposite मतलब होता है विलोम शब्द बताना है, यानी यहाँ पे स्लो है, स्लो का अपोजिट बताना है। तो स्लो का अपोजिट क्या हो जाएगा? तेज। तो तेज का यहाँ पे इंग्लिश क्या है? रैपिड। यहाँ पे सही जवाब क्या हो जाएगा? बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, इसे आप याद रखिएगा। अब देखिए आपके सामने, अ, क्वेश्चन है कि choose the correct option, answer the following. I यहाँ पर dot there with my parents, मैं अपने माता पिता के साथ वहाँ गया। तो यहाँ पे क्या होगा? विल गो, वेंट और हैड गन, ये तीनों ऑप्शन में से यहाँ पे भरा जा सकता है। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए, if you want to know about new things you are, यानी कि यदि तुम किसी नई वस्तु के बारे में जानना चाहते हो तो उसे एक शब्द में क्या कहेंगे। जब किसी नई चीज़ के बारे में आप जानने की इच्छा रखते हो तो वो होता है आपका जिज्ञासा, और जिज्ञासा को इंग्लिश में कहते हैं क्यूरी, क्यूरियस कहते हैं। क्या कहते हैं? क्यूरियस। तो यहाँ पे आप ऑप्शन में देखेंगे तो इसका सही जवाब क्या होगा? डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। क्यूरियस मतलब होता है जिज्ञासा। अगला देखिए, रीअरेंज से संबंधित आपके क्वेश्चन बोर्ड के एग्जाम में देखने के लिए मिलेगा। Rearrange the following words cluster to make meaningful sentence. देखिए जब मीनिंगफुल सेंटेंस बनाना रहेगा तो आपको पता है कि सबसे पहले सब्जेक्ट रहेगा, सब्जेक्ट के बाद हेल्पिंग वर्ब, फिर उसके बाद क्या रहता है मेन वर्ब, फिर इसके बाद आपका ऑब्जेक्ट रहता है। ठीक है, इतना जब आप मिलेगा तो आप ऑप्शन से ही आंसर निकाल सकते हैं। देखिए यहाँ पर लव्स लिखा है, माई लिखा है, टू शेयर टॉयज ब्रदर हिज, यानी कि यहाँ पे सब्जेक्ट के रूप में क्या होगा? माई ब्रदर साथ में होगा, ये सब्जेक्ट के रूप में होगा। अब ऑप्शन देखिए माई टॉयज, माई टॉयज तो होगा नहीं सब्जेक्ट के रूप में, ब्रदर केवल अकेले नहीं हो सकता है, टू शेयर पहले सब्जेक्ट के रूप में होगा नहीं, ये तीनों ऑप्शन कट गया थे। माई ब्रदर साथ में होगा, देखिए आप आसानी से, कितना आसानी से आंसर निकाल लिए। My brother loves to share his toys, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा।
सातवां नंबर का क्वेश्चन देखिए, which of the following words is misspelled बताना है। मिस स्पेल्ड का मतलब जिसमें इसमें से जो आपका दिया है इसमें से स्पेलिंग किसका गलत है। अबेंडेंस, अटेंडेंस, देखिए अटेंडेंस का स्पेलिंग सही है, एक्सेप्टेंस का स्पेलिंग सही है, एक्वाटेंस का भी स्पेलिंग सही है, लेकिन अबंडेंस जो उतना ही होता है, यहाँ पे ई की जगह पे ए होना चाहिए ना, अबंडेंस होता है, तो इसका सही जवाब ए वाला होगा, इसलिए कि मिस स्पेल्ड पूछा तो मिस स्पेल्ड क्या होगा, ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए ही जम्प्ड, देखिए जम्प्ड के बाद the well to save the drowning girl, मतलब इसका मतलब होता है कि वह लड़की को बचाने के लिए कुएं में कूदा, यानी कि जहाँ पे जम्प्ड लिखा होगा तो वहाँ पे हमेशा इनटू लगाइएगा, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। एक शब्द याद रखिए, ये भी बहुत पूछता, प्राउड। प्राउड के बाद हमेशा जो प्रीपोजिशन लगाइएगा आप प्राउड ऑफ लगाइएगा, हमेशा प्राउड के बाद ऑफ लगाइएगा ना, ये ऑप्शन में आपको मिल सकता है ऐसा क्वेश्चन। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर जो नौ से दस तक, ये भी आपसे पैसेज से संबंधित क्वेश्चन है। यहाँ पे देखिए passage given below, choose the correct option to answer the question that follow, यानी कि यहाँ पे पैसेज को आपको पढ़ना, पैसेज से संबंधित यहाँ पे आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, आपको उसका आंसर देना रहता है। देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन है कि in Anne's poem the duckling and father swam symbolise, ठीक है, तो यहाँ पे किसको सिंबलाइज किया गया है, तो आपका देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, तो डकलिंग जो होता है और एंड फादर सिंबलाइज जो किया गया है, तो इस प्रश्न का देखिए आप जब इसको पढ़ेंगे तो इसमें मिस्टर किसिंग मिल जाएगा ना, और ऑप्शन में देखिए मिस्टर किसिंग कहाँ पे ये वाला है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। आप इस पैसेज को पढ़ के आसानी से इसका आंसर दे सकते हैं। अगला देखिए Mister Keesing had assign Anne extra homework yearly because, यानी एक्स्ट्रा होमवर्क उसको क्यों दिया जाता है, तो उसका मेन रीज़न ये था कि वो क्या करता था कि बहुत ज़्यादा क्लास में शोर करती थी। जैसे यहाँ से पढ़ेंगे ना कि he read poem to class adding his own comment and to several other classes as well as since then I have been allowed to talk and have not been assigned any extra homework. Extra homework I have been, देखिए यहाँ पे अलाउड टॉक, ये टॉक शब्द भी पकड़ के आप यहाँ पे इसका आंसर दे सकते थे कि Anne talk too much in class, यानी अन्य जो थे क्लास में बहुत ज़्यादा शोर करती थी, इसके लिए वहाँ उसको क्या मिला था, मतलब बहुत ज़्यादा बात करती थी, इसलिए उसको एक्स्ट्रा होमवर्क दिया जाता था। इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए क्वेश्चन नंबर इलेवन से थर्टीन तक देखिए, यहाँ से आप ये सभी बुक के क्वेश्चन हैं, आप इसको भी तैयार कर लीजिए। Mandela pass years in jail, यानी कि मंडेला कितने वर्षों तक जेल में बिताए थे, ट्वेंटी सेवन, आप याद रखिएगा ट्वेंटी सेवन ही होगा, ठीक है।
आपको देखिए क्वेश्चन गलत नहीं बताया जा रहा है, आपकी जो तीस वर्ष, जो तीस वर्ष आप लोग बता रहे हैं ये गलत है, ये गूगल पे सर्च किया गया है, ये क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन ट्वेंटी सेवन ही दिया गया है, ठीक है, तो ट्वेंटी सेवन इसका सही जवाब होगा। अगला देखिए कि Mahseer is a found in Coorg, mahseer Coorg में पाया था, क्या पाया था? Fresh water, fresh water fish पाया था। तो इसका सही जवाब क्या होगा? A large fresh water fish. इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए तेरह नंबर का कि bus conductor was a man, bus conductor एक आदमी था। तो ये भी आपके बुक का क्वेश्चन है, ठीक है। तो बस कंडक्टर कैसा एक आदमी था? तो एक जोली आदमी था। आप बुक पढ़े होंगे तो इसका तुरंत ऑप्शन आप निकाल सकते हैं, बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे देखिए आपका अगला नंबर का जो क्वेश्चन है कि रीड द एक्सट्रैक्ट इस तरह देता है, चार लाइन तीन लाइन किस तरह देता है देगा, इसको पढ़ने के बाद इसका आंसर देना पड़ेगा। Do not bite your nails Amanda, do not hunch your shoulders Amanda, stop the slouching and sit up straight Amanda. अब इसमें क्वेश्चन संबंधित पूछता है, देखिए यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा जाता है कि who is speaker in the above line, यानी ऊपर जो लाइन बोला जा रहा है किसके द्वारा बोला जा रहा है। तो आप सभी को पता है कि जो ऊपर वाला लाइन है ये आपका जो बोला जाता है हर पेरेंट्स यानी अमंडा के पेरेंट्स के द्वारा बोला जाता है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो आपका हर पेरेंट्स यहाँ पे हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए कि the speaker is speaking like this because, ठीक है, कि स्पीकर जो होता है, ठीक है, स्पीकिंग बोलता है दिस because, क्योंकि बोलता है क्या कि instruction can make Amanda behave better. क्यों बोलता है कि उसको स्पीकर जो होता है उसको इसलिए बोला जाता है कि अमांडा के जो बिहेवियर हो अच्छा हो सके, ठीक है। तो ये सी वाला ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला देखिए सोलह नंबर का, it was a temptation to keep Tricky on a as a permanent guest because, ये देखिए आप सभी की ये बुक का क्वेश्चन है, ठीक है। It was temptation to keep Tricky on as a permanent guest because. इस प्रश्न का जो देखिए पढ़िए आप ऑप्शन, तो इसका सही जो Mrs Pumphrey sent a lot of table the doctor enjoyed, ठीक है। इस प्रश्न का सही जवाब आपका क्या हो जाएगा? डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए सत्रह नंबर का कि अनिल टाट हरि सिंह, अनिल हरि को सिखाता है, क्या सिखाता है? तो आप सभी को पता है कि कुक राइट एंड नंबर, इसके बारे में सिखाता है, खाना बनाना, लिखना और नंबरों को सीखने के बारे में बताता है ना। तो अनिल जो होता है हरि सिंह को सिखाता है क्या? भोजन बनाना, खा, लिखना और संख्याओं को जोड़ना, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पे ध्यान दीजिए अट्ठारह नंबर का कि the book gifted to Ebright by his mother, ठीक है। तो बुक जो गिफ्टेड किया जाता है उसकी माता के द्वारा इब्राइट को, तो कौन सी बुक रहता है उसमें? तो ये रहता है ट्रेवल्स ऑफ मोनार्क एक्स रहता है ना, इसके बारे में उसमें लिखा गया है कि the travels of monarch X. इस प्रश्न का सही जवाब आप डी वाला ऑप्शन को सही कीजिएगा। अगला देखिए उन्नीस नंबर का कि which of the following combination describe Matilda. ठीक है, तो यहाँ पे निम्नलिखित में से जो यहाँ पे दिया गया है मटिल्डा को डिस्क्राइब करता है। क्या मटिल्डा के बारे में? तो आप सभी को पता है कि फैशनेबल थी, एम्बिटियस, मिडिल क्लास की थी। तो इस, इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा? उन्नीस का बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ये वो फैशनेबल, एम्बिटियस थी और मिडिल क्लास की थी। तो इस प्रश्न का सही मटिल्डा के बारे में करेक्ट ऑप्शन बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ये भी आपके क्या है, बुक के क्वेश्चन है। ठीक है, देखिए उन्नीस नंबर का क्वेश्चन देखिए कि Bholi was sent to school, यानी भोली को स्कूल भेजा जाता है क्योंकि, ठीक है, her father felt complete to do so, या her mother wanted her to get educated, everybody else sent his daughters to school, it was necessary for her marriage. देखिए भोली को स्कूल भेजा जाता था उसके पिता, मतलब उसे उसके पिता के द्वारा felt complete do to do so के लिए। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ से पार्ट बी के क्वेश्चन स्टार्ट होते हैं। देखिए क्या है, आपको इस प्रकार से क्या मिलेगा कि read the following passage and answer the question that follow. इस प्रकार से आपको एक पैसेज मिलेगा, ये आपके सामने सब पैसेज है। इस पैसेज से संबंधित आपसे चार प्रश्न पूछा जाता है, प्रत्येक दो दो नंबर का रहेगा, ठीक है, और ये एक नंबर का, ये सात नंबर का क्वेश्चन रहता है जिसका आंसर आपको इस पैसेज से निकालना रहता है। आप सभी को इस पैसेज के बारे में बार बार बताएं, इसका आना पिछला वीडियो आप सभी देखे होंगे तो इस प्रश्न का आंसर आपको आसानी से आ रहा होगा। ठीक है, इस प्रश्न को आप तैयार कर लीजिएगा। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का प्रश्न है कि राइटिंग लिखना है कि write a letter to your elder brother who lives in Delhi sharing your feeling about how you miss him at home. ये चार नंबर का रहता है। इसके अलावा आपको क्या करना रहता है कि आपको एप्लीकेशन लिखना रहता है कि principal of your college to complain that the water tank in school are not being clean regular. तो आपको क्या नाम है कि एप्लीकेशन लिखने का तरीका और सिंपल तरीका से बता चुके हैं, अभी तक नहीं देखें तो उस वीडियो को एक बार जाके देख सकते हैं। सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। ठीक है, देखिए क्वेश्चन नंबर तीन का write a report on a craft exhibition in your school in about. देखिए अस्सी से सौ वर्ड्स में लिखना रहता है, छः नंबर की, ये भी आपको लिखने का ट्रिक के माध्यम से बताएं। यदि आपको नहीं याद है फिर भी आप ट्रिक से कैसे लिख सकते हैं और लिखने का तरीका क्या है आप सभी को समझा चुके हैं। ठीक है, अभी तक नहीं जानते हैं तो आप जाकर पिछला वीडियो जरूर देख सकते हैं, जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताते हैं और ग्रामर के जो क्वेश्चन है आपको हल कराएंगे। ठीक है, देखिए ओआ look at the picture given below taking class, मतलब कहने का मतलब इसका सीधे सीधे ये है कि आपको यहाँ पे इंटरनेट के बारे में आपको बताना है कि जैसे यहाँ पे इंटरनेट दे दिया, यहाँ पे इसके कुछ हेडिंग के तौर पे ये दिया है, जैसे आपका ऑनलाइन कोर्स हुआ, इंटरनेट एडिक्शन हुआ, साइबर क्राइम हुआ, सोशल अल्टरनेट हुआ, कम्युनिकेशन फोरम हुआ, ऑनलाइन शॉपिंग, इंटरटेनमेंट, ये सभी जो आपको अभी दो तीन घंटे पहले ही आपको एक वीडियो अपलोड किए थे जहां पे आप सभी को इसके बारे में बताएं, अभी तक नहीं देखे तो उस प्रश्न को जाके देख सकते हैं। अब देखिए आपके सामने सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन आता है ग्रामर से संबंधित, इसको आपको यहीं पे हल कराते हैं। Rewrite the following sentence by changing into indirect speech, ये दो नंबर का रहता है, ठीक है। देखिए इसको कैसे आप हल करेंगे, यहीं पर हल कर लीजिए और तरीका सीख लीजिए, ठीक है। The boy said to the teacher please give me one day's leave. अब देखिए इसको करना है तो कैसे हल करेंगे, तो यहीं पर हल करते देखिए जैसे देखिए यहाँ पे the boy said to the teacher, यहाँ पे लिखा है प्लीज। जब यहाँ पे प्लीज लिखा रहेगा इन्वर्टेड कामा के अंदर, तो यहाँ पे लिखिएगा द बॉय, बॉय। अब सेड टू को देखिए चेंज करना, जब यहाँ पे प्लीज लिखा रहेगा तो सेड टू को रिक्वेस्टेड में चेंज कर दीजिएगा, Q U E S T E D requested, ठीक है। द टीचर लिख दीजिए द टीचर, ठीक है। यहाँ पे देखिए द, चलिए यहाँ पे लिख लेते हैं द टीचर, द टीचर हो जाएगा। कामा इन्वर्टेड कामा हटाने के लिए यहाँ पे टू लगा दीजिएगा और प्लीज हटा दीजिएगा। यहाँ पे लगाइएगा गिव और मी। देखिए यहाँ पे जो ये मी है, ये मी जो होता है आपका इसके अकॉर्डिंग, यहाँ पे जो सब्जेक्ट रहता है उसके अकॉर्डिंग चेंज होता है। तो बॉय के अकॉर्डिंग मी चेंज होगा तो किस में चेंज होगा, हिम में चेंज होगा। किस में होगा, हिम वन डेज, क्या हो जाएगा, डेज लीव, ठीक है। तो ये इनडायरेक्ट इसका हो गया ना, इसको आप जरूर याद जैसे समझाएं उस तरह आप जरूर इसको तैयार कर लीजिए। अब देखिए अगला क्वेश्चन, इसको इस तरह लिखेंगे तो आपको दो नंबर मिलता है। अगला change the following into passive voice, आपको पैसिव वॉइस में चेंज करना है तो देखिए कैसे चेंज करेंगे, तो देखिए यहाँ पे इसको चेंज कर देते हैं, ठीक है। इसको यहाँ पे चेंज करते हैं, जैसे देखिए आपका जो हु से स्टार्ट होगा तो पहले लिखिएगा बाई होम, क्या लिखेंगे, बाई होम लिखिएगा, बाई होम। अब देखिए टाट है तो मतलब ये पास्ट इंडिफिनिट टेंस में है, तो पास्ट इंडिफिनिट टेंस में है तो पता है कि आपका वाज वेयर लगता है, तो यहाँ पे आपका क्या लगेगा, यहाँ पे आपका ये यू और इंग्लिश है तो यहाँ पे आप क्या लगाएंगे, वाज लगाए। बाई होम एक वचन में है तो यहाँ पे लगाइए वाज, इसके अकॉर्डिंग लगाते हैं तो लगाए बाई होम के अकॉर्डिंग लगाएंगे तो वाज लगेगा। वाज लगाने के बाद आप लगाइएगा फिर यहाँ पे इंग्लिश को पहले लिख लीजिएगा, तो इंग्लिश यहाँ पे लिखिएगा इंग्लिश, ठीक है। जो ऑब्जेक्ट है पहले इसको लिख लीजिएगा इंग्लिश, फिर इसके बाद इसका थर्ड फार्म होता है, ये थर्ड फार्म है आपका टी टाट टाट होता है ना, मतलब यहाँ पे सेकंड फार्म है लेकिन थर्ड फार्म भी यही होता है, तो टाट लिखिएगा, टाट हो जाएगा, ठीक है। तो by whom was English taught, ठीक है। अब यहाँ पे क्या बच रहा है आपका, यू बच रहा है, तो इसको टू यू लिख दीजिएगा। जब इसको बाद में लिखेंगे तो टू यू के साथ में जोड़ देंगे, तो by whom was English taught to you, ठीक है।
इसमें आपको बाई पहले ही लग जाता है तो बाई लगाने की ज़रूरत नहीं है, तो यहाँ पे इस प्रकार से इसको बना सकते थे, by whom was English taught to you, या इस प्रकार से अब आप बना सकते थे कि बाई होम वाज, ठीक है, बाई होम वाज यहाँ पे लिख सकते हैं, by whom was you taught English, सीधा सीधा इस तरह भी आप बना सकते थे ना। दोनों तरीका आपको बता दिए, जो आपको सही लगे उस तरीका से आप इसको तैयार कर सकते हैं। अगला देखिए पंक्चुएट द फॉलोइंग एंड पंक्चुएशन का प्रयोग करना है। He wrote I can not come because I am ill, ठीक है। देखिए इसको चेंज करते हैं, देखिए कैसे चेंज करेंगे। पहले नंबर he wrote I can not come because I am ill है, तो पहले नंबर इसे कैपिटल लेटर में लिखेंगे, पहला letter he wrote, he wrote comma inverted comma लगाएंगे, फिर यहाँ पे आई को कैपिटल बनाएंगे, कैन यहाँ पे कामा करके इस तरह कैन नॉट कर देंगे, कम करेंगे सी ओ एम ई कम, विकास जैसे के तैसे लिखेंगे विकास, ठीक है, विकास। आई स्मॉल में तो इसको कैपिटल में करेंगे I am इल, ठीक है, फुल स्टॉप करके इन्वर्टेड कामा बंद कर देंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से बस लिखना रहता है आपको, दो नंबर पूरा इस पर मिलता है। अब देखिए आपके सामने क्या है कि translate the following into English, यानी इंग्लिश में इसको ट्रांसलेट करना है। देखिए इसको कैसा ट्रांसलेट करेंगे, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, बहुत सिंपल सा होता है। देखिए आपको ट्रांसलेट करके बताते हैं। देखिए यहाँ से ट्रांसलेट करेंगे। कल सुबह, कल सुबह मैं स्कूल जाना चाहता था, पहले इतना का आप इंग्लिश बनाएंगे। देखिए कैसे बनाएंगे, कल का इंग्लिश लगता है यस्टरडे, तो यहाँ पे लगाइएगा यस्टरडे, यस्टरडे, ठीक है, कल हो गया तो यस्टरडे हो गया इसका। फिर यस्टरडे सुबह के क्या हो जाएगा मॉर्निंग, तो मॉर्निंग लगाइएगा, मॉर्निंग। तो कल सुबह का हो गया यस्टरडे मॉर्निंग हो गया। फिर यहाँ पे मैं पुस्तकालय जाना चाहता था, तो मैं की इंग्लिश हो जाएगा आई, जाना चाहता था तो wanted, wanted to go to the, to the library, library, ठीक है, यहाँ तक हो गए तो यहाँ फुल स्टॉप लगाएंगे। उसी समय मेरा एक मित्र मुझसे मिलने आ गया, ठीक है। तब देखिए इसका कैसे बनाएंगे आप, at the, at the same time, मतलब उसी समय, सेम टाइम बनाइएगा। एट द सेम टाइम का मतलब होगा उसी समय, ठीक है। ए फ्रेंड या ए, एक मित्र, देखिए एक मित्र है ना, ए फ्रेंड ए फ्रेंड ऑफ माइन, मेरे का, मेरा क्या लगाएंगे, माइन लगाइएगा, तो ए फ्रेंड ऑफ माइन, ठीक है, came to meet, came to meet me, ठीक है, मी, मुझसे, मुझसे का क्या हो जाएगा, मी, फुल स्टॉप, यहाँ तक हो गया आपका। हम शाम तक साथ रहे, ठीक है, तो वी स्टे, वी स्टे, ठीक है, स्टेड, वी स्टेड टुगेदर, मतलब एक साथ, टुगेदर, टुगेदर, ठीक है, टिल इवनिंग, शाम तक, मतलब तक का इंग्लिश टिल हो जाएगा, इवनिंग मतलब शाम का इवनिंग हो जाएगा, ई भी नहीं, ठीक है। अब यहाँ पे कंप्लीट होता है, यहाँ पे हो जाएगा फुल स्टॉप। मित्र से मिलकर मैं खुश था, यानी मित्र से मिलकर मैं खुश था, यहाँ पे क्या हो जाएगा, I was happy, I was happy, ठीक है, मैं खुश था, ठीक है, to meet my friend, to meet, meet my friend, meet my friend, ठीक है। बट यहाँ पे देखिए किंतु है ना, किंतु के इंग्लिश क्या लग जाएगा, बट लग जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए किंतु के इंग्लिश क्या लगेगा, बट, यहाँ पे लगाइएगा बट, ठीक है। यहाँ पे किंतु पुस्तकालय न जा पाने के कारण, ठीक है, यहाँ पे क्या लिखेंगे, पुस्तकालय न जा पाने के कारण, तो आल्सो सैड, न जा पाने का दुखी भी हुआ, तो also sad because, because of not, of not being, ठीक है, यहाँ पे बीइंग लगाइएगा, बीइंग हो जाएगा able, able to go to the library, the library, ब्रेरी, ठीक है, यहाँ पे क्या हो जाएगा, लाइब्रेरी। तो इस प्रकार से आपको क्या करना था, ट्रांसलेट करना रहता है इंग्लिश में, ठीक है। और ये कितने नंबर का रहता है, टोटल चार नंबर का रहता है, ठीक है। कितने नंबर का रहता है, टोटल चार नंबर का रहता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, अब लिटरेचर आ रहता है, आपके बुक्स रहता है कि answer the following question in about तीस से चालीस वर्ड्स इस, कितने नंबर का रहता है, टोटल छः नंबर का। जैसे यहाँ पे पहला है कि mention varieties of bread the, that are an essential part of celebration in Goa, ठीक है। देखिए इस प्रश्न का आंसर आप कैसे लिखेंगे, तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ठीक है। लिखेंगे the breads that are essential art of celebration in Goa include the sweet bread known as the bol, cakes and Bolin has, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको क्या करना रहेगा, उसका आंसर देना रहेगा, ठीक है। देखिए इसी प्रकार से आपसे ओ आर एम पर पूछता है कि who took pity on the young seagull, where did he sleep that night, ठीक है। तो देखिए इसका आंसर कैसे लिखेंगे, आपको उसी प्रकार से लिखना है। Anne Frank was a thirteen year old, ठीक है, Jewish girl. She wrote her diary while she was hiding in Amsterdam from the Nazis during World War Second. In her diary, Anne gives the reader a brief sketch of her caring and loving family. ठीक है, तो इस प्रकार से इन सभी प्रश्नों का आंसर आपको लिखना रहता है। जिस प्रकार से बताएं आप उसी प्रकार से इन सभी प्रश्नों का आंसर तैयार कर लीजिएगा कि how did Wali save money for bus ticket, ठीक है। ओ आर में देखिए रहता है कि why was Lencho angry with the post office employees ना। आप इन सभी प्रश्नों का आप जरूर तैयार कर लीजिएगा, देख के एक बार जरूर जाइएगा। अगला question, answer any one of the following in about sixty word. पहला क्वेश्चन कि what lesson did Kisa Gotami learn in end, इस प्रश्न को साथ में देख लीजिएगा एक बार। How did Mandela's ideas of freedom change with age and experience, ठीक है। इसके अलावा सातवां नंबर का आपका क्वेश्चन है कि mention of few difference between a tiger in the zoo and tiger in the jungle, तीन नंबर का। या इसके अलावा देखिए ओ आर में दिया रहता है कि राइट फोर लाइन, फोर लाइन का आपको पोएम लिखना रहता है, ठीक है। फोर लाइन का पोएम लिखेंगे तभी भी तीन नंबर मिलेगा, या इस प्रश्न करेंगे तो इस आपको तीन नंबर मिलेगा। तो आपको सलाह देते हैं कि आप पोएम ही लिख के आइएगा, आपको सिंपल पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर आठ, write the central idea of any one of the following poem in about चालीस से पचास वर्ड, टोटल तीन नंबर का रहता है। Fire and ice, the trees, the tale of custard, the dragon, ये सभी आपको करा चुके हैं, आप जाके अभी तक सेंट्रल आइडिया नहीं देखे हैं तो देख सकते हैं, ठीक है। Answer any one of the following in about तीस से चालीस वर्ड। तो देखिए आपको जो प्रश्न दिखा रहे हैं इन प्रश्नों को आप तैयार कर लीजिए। What did the doctor do to cure Tricki, या what did Griffin want to prove, could he do that, ठीक है। इस प्रश्नों को आप साथ में तैयार कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर दस है, answer any one of the following in about sixty word. What could have happened if Matilda has not lost the necklace, ठीक है, चार नंबर का। अगला है कि suppose you are Bholi and now you are a teacher, write about your family, your childhood And your present life. देखिए यहाँ पे जितने भी प्रश्न आपको दिखाएं, इन प्रश्नों को आपको एक बार ज़रूर देख के जाना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये यूपी बोर्ड के द्वारा जो मॉडल पेपर वायरल किया गया था, ये पेपर को आपको बता दिए, जो ग्रामर से संबंधित प्रश्न थे वो सब प्रश्न आपको हल करा दिए। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।